Hi guys, welcome back to my channel Richesh Mehra vlogs और मैं हूँ रिचा। तो आज मेरे हस्बैंड को gajar ka halwa खाने का मन हो रहा था। एक्चुअली आज नहीं, उनको दो तीन दिनों से gajar ka halwa खाने का मन हो रहा था। वो गाजर ला के रखे हुए थे। पता ही है कि हलवा बनाने के लिए एक्स्ट्रा टाइम की ज़रूरत पड़ती है, तो मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए gajar ka halwa बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने गाजर को अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसे हम पील ऑफ करेंगे।
जब ठंड आती है तो सबके घरों में gajar ka halwa तो बनता ही है, क्योंकि उसी टाइम गाजर का सीज़न होता है। बट इस सीज़न में हमारे घर में पहली बार gajar ka halwa बन रहा है। मैंने सारे गाजर को अच्छे से वॉश करके रख दिया था। अब मैं एक एक करके गाजर को पील ऑफ कर रही हूँ। हलवा बनाने के लिए हमेशा मोटे गाजर की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि इससे पील ऑफ करने में और कद्दूकस करने में बहुत आसानी होती है। अब हम गाजर को अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप कि कितना बारीक कद्दूकस हो चुका है। फिर मैंने गैस पर कढ़ाई रख ली है। कढ़ाई को गर्म होने दिया। गर्म होने के बाद मैं डाल रही हूँ यहाँ पर घी। किसी भी चीज़ का जब भी हलवा बनाओ और वो देसी घी में बना हुआ होता है तो देसी घी का अपना ही अलग सा एक टेस्ट होता है, जिससे कि हलवे का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि घी पूरा मेल्ट हो चुका है, मतलब अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल रही हूँ मैं गाजर। हमने जितना भी गाजर कद्दूकस किया है वो सब हम एक साथ ही कढ़ाई पे डाल देंगे। गाजर डालने के बाद हम गाजर को घी के साथ बहुत अच्छे से मिला देंगे। अच्छे से मिलाने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए ढक देंगे, जिससे कि गाजर सॉफ्ट हो जाएगी। जब तक कि गाजर पक रही है तब तक के हम ड्राई फ्रूट्स कट कर लेंगे। तो मैंने सोचा था कि मैं अपने हस्बैंड के आने से पहले ही हलवा बनाकर रेडी कर लूँगी, बट आज मेरे हस्बैंड घर बहुत जल्दी आ गए। फिर मेरे हस्बैंड ने बोला कि ड्राई फ्रूट मुझे कट करना है, तो आप देख सकते हो कि वो यहाँ पे बहुत ही अच्छे से चॉप कर रहे हैं। गाजर के हलवे में आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स डालना है वो आप डाल सकते हो। अगर आपके पास ड्राई फ्रूट्स नहीं हैं और आपको हलवा बनाना है तो आप इसमें सिर्फ इलायची भी डाल सकते हो। इलायची डालने से भी हलवे का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। हमने यहाँ पर लिया हुआ है बादाम, किशमिश, काजू और इलायची, और कलर के लिए थोड़ा सा डालने वाले हैं हम केसर। ये सारी चीज़ें ऑप्शनल हैं, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, अगर नहीं तो सिर्फ इलायची तो ज़रूर डालिएगा। मुझे जितने भी ड्राई फ्रूट्स डालने रहते हैं वो सारे ही ड्राई फ्रूट्स मैं एक साथ ही डाल देती हूँ। मैं ऊपर से गार्निशिंग नहीं करती, क्योंकि ऊपर से गार्निशिंग करने के बाद वो हल्का सा कच्चा कच्चा सा फ्लेवर आता है, जो कि मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। ड्राई फ्रूट्स तो कट चुके हैं। अब हम देख लेते हैं कि गाजर अच्छे से पका है या नहीं पका है। तो आप कलर देख के ही समझ सकते हैं कि गाजर सॉफ्ट हो चुकी है।
इसका मतलब है कि गाजर आधी पक चुकी है और आधी पकने को बाकी है। इसलिए अब हम इसमें डाल देंगे शुगर। जितने भी क्वांटिटी में आपको शुगर डालना है, जितना मीठा आप पसंद करते हैं उतना आप इसमें ऐड कर सकते हैं। शुगर डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे सारे ड्राई फ्रूट्स। अब हम इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिला देंगे, जिससे कि शुगर पूरी तरीके से मेल्ट हो जाए और ड्राई फ्रूट्स भी थोड़े से पक जाएं। मिलाने के बाद हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। फिर आपको ढक्कन हटा के चेक करना है कि गाजर पूरी तरीके से पका है या नहीं पका है। अगर पूरी तरीके से पक चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे खोआ। मैं हमेशा गाजर के हलवे में खोआ डालती हूँ। अगर आपके पास खोआ नहीं है तो आप इसमें मिल्क भी डाल सकते हैं। मिल्क डालने से भी गाजर के हलवे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। खोआ को आप दो तरीके से डाल सकते हो। यहाँ पे खोआ मैं हाथ से तोड़ के इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि खोआ बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट था, तो मुझे पता था कि ये बहुत ही ईजिली मेल्ट हो जाएगा। अगर खोआ थोड़ा सा टाइट होता है तो आप इसे कद्दूकस करके भी डाल सकते हो। आप देख सकते हो कि जब मेरे हस्बैंड हलवे को मिला रहे हैं तो ही खोआ कितने अच्छे से मेल्ट होता जा रहा है। हलवे में खोआ मिलाने के बाद बस आपको दो मिनट के लिए इसे गैस पर ही रहने देना है। एंड दो मिनट के बाद gajar ka halwa बनके हो चुका है रेडी। आई होप गाइस कि आपको गाजर के हलवे की रेसिपी वीडियो आज की अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगे तो please do like, comment, share and subscribe to my YouTube channel which is Richesh Mehra vlogs.